मैं मानस पांडे एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं UP Academy for Civil Services में। मैं आपको पढ़ा रहा हूं इंडियन जियोग्राफी की कंप्लीट वीडियो सीरीज यूपीएससी और यूपीपीएससी के लिए। तो यूपीपीएससी का कोई भी एग्जाम हो, पीसीएस, आरओ, आरओ, एपीएस, सब के लिए यूज़ करिए। और जब आप गौर से देखेंगे तो सिर्फ यूपीपीसीएस नहीं, एमपीपीसीएस, बिहार पीसीएस, राजस्थान पीसीएस, हर एग्जाम के प्रश्न को आप इस वीडियो को देखने के बाद सॉल्व कर पाएंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूं भारत की 25 सबसे इंपॉर्टेंट, भारत की 25 सबसे महत्वपूर्ण घाटियों के बारे में। अब आप पूछेंगे घाटी का मतलब क्या होता है? वैली। पहले ही मैं बता दूं, इंग्लिश में पढ़िए चाहे हिंदी में पढ़िए, लैंग्वेज कभी बैरियर नहीं रहता। नॉलेज ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आप जरूर गेन कर लीजिए, तो आप किसी भी भाषा के हों। शुरुआत करते हैं कि घाटी का मतलब क्या होता है। एक देखिए, एक तरफ हो पहाड़, एक तरफ हो पहाड़ और दूसरी तरफ हो पठार, इसके बीच वाली जो जगह होती है इसको बोलते हैं घाटी। तो पहाड़ और पठार के बीच में ये जो वाला दबा हुआ निचला वाला हिस्सा है इसको बोलते हैं क्या? घाटी। एक और बात मैं आपको यहाँ बता दूं, शुरुआत हम लोग करेंगे भारत की 25 सबसे महत्वपूर्ण घाटियों के बारे में, और शुरुआत होगा जम्मू कश्मीर और लद्दाख वाले इलाके से। तो पहले जरा सा मैं आपको बता दूं, मैंने इसके पहले अब तक एक्सप्लेन नहीं किया, बट आज एक्सप्लेन कर दे रहा हूं कि हिमाचल प्रदेश वाला जो ये ऊपरी बॉर्डर दिख रहा है, इसी बॉर्डर को आप यहाँ तक पहुँचा दें तो अब इसके बॉर्डर के ये ऊपर वाला हिस्सा कहलाता है लद्दाख। क्या है? लद्दाख, जहाँ पे लेह और कारगिल डिस्ट्रिक्ट है। और दूसरा वाला जो यूनियन टेरिटरी है वो है जे एंड के। तो याद रखिएगा, दो अलग-अलग यूनियन टेरिटरी हैं, एक है लद्दाख और दूसरा है जम्मू एंड कश्मीर। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि कौन-कौन सी घाटियां जम्मू कश्मीर में है, तो याद रखिए जम्मू कश्मीर में सिर्फ एक घाटी है, कश्मीर घाटी। जम्मू कश्मीर में कौन सी घाटी है? एक घाटी है कश्मीर घाटी, ठीक। बट लद्दाख में तीन घाटियां हैं, तो वहीं से शुरुआत मैं कर रहा हूं। सबसे पहला मैं आपको बता दूं कि लद्दाख में कौन-कौन सी घाटियां हैं। तो देखिए, लद्दाख में कुल तीन घाटियां हैं, इनको आप तीनों एक साथ रट सकते हैं, मूर्खा, नुब्रा और सुरु। मूर्खा, नुब्रा, सुरु, जिनमें मूर्खा और सुरु याद रखिएगा, मूर्खा सुमूर्खा, आप ऐसे रटिए सुमूर्खा, क्या है? सुमूर्खा। सुमूर्खा घाटी कहाँ पे है? मतलब सुरु घाटी और मूर्खा घाटी दोनों कारगिल में है, और जो बचा वाला नुब्रा घाटी है वो है लेह में। तो ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब से यूनियन टेरिटरी लद्दाख अलग हुई है, बनाई गई है, तब से ये प्रश्न बार बार आ रहा है। यूपी पीसीएस में भी और यूपीएससी में भी। देखिए यूपीएससी में दो बार ये प्रश्न पूछा आईएएस की परीक्षा में, क्या मुखरा मूर्खा घाटी कहाँ पे है? लद्दाख की सबसे प्रसिद्ध घाटी। लद्दाख में भी कहाँ पे? कारगिल में है। याद रखिएगा, कारगिल याद रखना जरूरी है, क्योंकि मूर्खा घाटी और सुरु घाटी कारगिल में है और जो नुब्रा घाटी है वो है लेह में। ठीक, कश्मीर घाटी आप सभी को पता है जम्मू एंड कश्मीर में ही है। इसके अलावा जरा मैं कश्मीर घाटी के बारे में या कश्मीर के बारे में एक बात बता दूं। कश्मीर में तीन पास हैं। पास का मतलब दर्रा, जहां से आर पार जा सकते हैं, तो दर्रा का मतलब होता है पास। कुल तीन दर्रे हैं, एक तो है पीर पंजाल, ये सिर्फ मैं जम्मू कश्मीर के लिए बता रहा हूं ताकि आप कभी कोई कंफ्यूजन ना रखें, इसको इसी के साथ रट डालें। पीर पंजाल, बनिहाल <clears throat> और बुर्जिल, याद रखिएगा, बनिहाल और बुर्जिल, ये तीन दर्रे जम्मू कश्मीर में हैं। आज याद रखिएगा, जब से जम्मू कश्मीर और लद्दाख अलग किया गया है तो जम्मू कश्मीर में कुल तीन दर्रे हैं और एक घाटी है जो कि है कश्मीर घाटी। ठीक, अब आ जाइए हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश में कुल दस घाटियां हैं। कितने वैलीज हैं? दस वैलीज हैं। हर वैली किसी न किसी एग्जाम में आई है, वो भी स्टेट लेवल और सेंट्रल लेवल तक के एग्जाम में। तो शुरुआत करते हैं, दस घाटियों में कौन कौन सी है। बड़ा एक जैसा नाम है, जैसे पार्वती पांगी, एक एक नाम को साथ साथ, मतलब जो जो एक सेम वर्ड से शुरू है उसको एक साथ, पार्वती पांगी, ठीक, पार्वती पांगी तो किन्नौर कुल्लू, पार्वती पांगी किन्नौर कुल्लू। सांगला कांगड़ा, याद रखिए, सांगला कांगड़ा मालना, सॉरी सांगला काल, कांगड़ा मालना, लाहुल और स्पीति। ठीक, फिर से पार्वती पांगी किन्नौर तो कुल्लू, फिर सांगला कांगड़ा मालना चंबा, लाहुल और स्पीति। ठीक, स्पीति, कुल इतने, मतलब कुल दस घाटी हैं, जिनमें सबसे पहले मैं बता दूं पार्वती घाटी हिमाचल प्रदेश में है पार्वती। ये सारे जितने भी घाटियां हैं ये कितने भी हिमाचल प्रदेश में, कौन कौन सी? पार्वती पांगी एक साथ, किन्नौर कुल्लू, फिर सांगला कांगड़ा मालना चंबा, लाहुल और स्पीति। इतनी कुल घाटियां हैं हिमाचल में, जिनमें कुछ घाटियां बड़ी प्रसिद्ध हैं। जैसे सेब के लिए जो आपने देखा होगा थंबनेल पे, सेब के लिए प्रसिद्ध घाटी कौन सी है? तो याद रखिएगा किन्नौर घाटी सेब के लिए प्रसिद्ध है। ये यूपी पीसीएस एक बार पूछ रखा है, बिहार पीसीएस दो बार पूछ रखा है और यूपीएससी ने एक बार पूछा है। ठीक, <clears throat> पांगी घाटी क्या है? पंगवाल और मोटी लोगों का आवास क्षेत्र है पांगी घाटी। ठीक है, पंगवाल और मोटी लोगों का आवास क्षेत्र है। कुल्लू क्या है? हिमाचल में है कुल्लू। ठीक, और अगला कुल्लू कहाँ पे है? धौलाधर और पीर पंजाल के बीच में है, याद रखिएगा। सांगला क्या है? बासा घाटी, बसपा घाटी के नाम से भी सांगला को जानते हैं, यूपीएससी का प्रश्न है। चंबा घाटी कहाँ पे है? चंबा घाटी में तीन, याद रखिएगा, चंबा वैली में तीन सबसे प्रसिद्ध टूरिस्ट के स्पॉट हैं, जैसे खजियार, खजियार को भारत का स्विट्जरलैंड कहते हैं, ये भी यहीं पे है। डलहौजी और चंबा खुद, ये सारे इसी घाटी में स्थित हैं। अगला आ जाइए कांगड़ा घाटी, जो धर्मशाला है वो कहाँ पे है? कांगड़ा घाटी में है। लाहुल घाटी क्या है? लाहुल घाटी में चंद्रा और भागा दो नदियां बहती हैं। अगला मालना घाटी, मालना घाटी को छोटा यूनान कहते हैं, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। मालना का मतलब छोटा यूनान घाटी, ये बार बार प्रश्न आया है। छोटा यूनान, हिमाचल प्रदेश में छोटा यूनान किसको कहते हैं, या भारत में छोटा यूनान किसको कहते हैं? मालना घाटी को। स्पीति, स्पीति में ताबो मोनेस्ट्री है, ताबो मोनेस्ट्री स्पीति में है। ये यूपीएससी का भी प्रश्न है, बीपीएससी का भी है, यूपीएससी का भी है कि ताबो क्या है? मोनेस्ट्री है। मोनेस्ट्री क्यों बनवाते हैं? बुद्धिज्म के लोग, ठीक है ना। जब मैं आपको एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ा रहा हूँ तो आपको ये चीज़ पता चलेगी। अब आ जाइए लास्ट पॉइंट, अब यहाँ तक है हिमाचल का खत्म हो गया। अब उत्तराखंड में कुल छः हैं। कितने कितने घाटियाँ हैं, कुल छः घाटियाँ और छः की छः बहुत इंपॉर्टेंट है। उत्तराखंड में पाँच तो ये दिख रही है, छठी आपको यहाँ पे दिख रही होगी। तो पाँच का सबसे पहले मैं बता दूं, सोर नेलांग दून जोहार फूल, ठीक है, सोर नेलांग दून जोहार फूल, सोर नेलांग दून जोहार फूलों की घाटी। सबसे पहले आप इतना रट लीजिए, सोर घाटी, नेलांग घाटी, दून घाटी, जोहार फूलों की घाटी। और एक और सबसे ज़रूरी बात, धर्मा घाटी क्या है, याद रखिएगा, धर्मा घाटी, धर्मा, दून, नेलांग, सोर, जोहार और फूलों की घाटी, जिसमें फूलों की घाटी वन्य जीवों के लिए बहुत प्रसिद्ध है। यूपी पीसीएस में आ चुका है फूलों की घाटी कहाँ, उत्तराखंड। जोहार घाटी मिलाम और गोरी गंगा घाटी के बीच में है, घाटी के नाम से भी। दून घाटी कहाँ है, जहाँ देहरादून है, वही दून घाटी है। नेलांग घाटी उत्तरकाशी में गंगोत्री नेशनल पार्क में, याद रखिएगा, गंगोत्री गंगोत्री नेशनल पार्क में कौन सी घाटी है, नेलांग घाटी। ये तीन बार प्रश्न आया है, स्टार का मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप इसको तो छोड़ ही नहीं सकते। सोर घाटी उत्तराखंड में भी है। और एक और धर्मा घाटी भी कहाँ पे है, धर्मा घाटी उत्तराखंड में है, धर्मा गंगा नदी द्वारा बनाया गया। अब आ जाइए, और एक घाटी नागालैंड की प्रसिद्ध है जो कि तीन चार बार पूछा है, जुकू घाटी। जुकू घाटी कहाँ पे है, नागालैंड में। यूपीएससी ने इससे संबंधित प्रश्न पूछा और उसके बाद से अक्सर ये यूपीपीएससी पूछता है। प्रश्न क्या पूछा कि जून से लेकर सितंबर के बीच में ऐसी कौन सी घाटी है जो जंगली फूलों से पूरी ढकी रहती है। तो याद रखिएगा, पूर्वोत्तर राज्य में नागालैंड के जुफू श्रेणी के पीछे है जुकू घाटी, नागालैंड में जुकू, नाजुक, ऐसे आप याद रखिए, नाजुक, नाजुक का मतलब नागालैंड में जुकू घाटी, ठीक है ना। उसके बाद आ जाइए यूथांग घाटी, सिक्किम में ये घाटी है यूथांग घाटी, हॉट स्प्रिंग के लिए प्रसिद्ध है, याद रखिएगा यूथांग। और आ जाइए अराकू, सबसे इंपॉर्टेंट अराकू घाटी। अराकू घाटी कहाँ पे है? अराकू घाटी है आंध्र, अ से अराकू, अ से आंध्र प्रदेश। धर्मा घाटी हो गया। नेओरा घाटी, नेओरा घाटी कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल के दार्जिलिंग में है। तो दार्जिलिंग कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल में। और बची दो घाटियाँ, कंबम घाटी कहाँ पे है? तमिलनाडु में। और शांत घाटी है या साइलेंट वैली कहाँ पे है? केरला में। और केरला में पालघाट में है। जैव विविधता मतलब बायोडाइवर्सिटी का हॉटस्पॉट है, नल्ला मलाई श्रेणी में स्थित है। तो कुल कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। साथ ही आप इसकी पीडीएफ को सीधे तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं ToppersCode से। जब मैं आपको ये कह रहा हूँ और कुछ बच्चे इस पर हंसते हैं कि सर इसके टेस्ट के प्रश्न अच्छे नहीं हैं, तो मैं बस इतना बताऊंगा, तीस साल के प्रश्नों से एक एक प्रश्न लिया गया है ToppersCode में। तो ToppersCode पे आपको फ्री पीडीएफ इन सब की मिलेगी, तीस साल का फ्री प्रश्न मिलेगा जो आया है हर सब्जेक्ट का, और उसके साथ ही उन्हीं प्रश्नों में से उठा के मैंने टेस्ट बनाया है। तो आपको गलत लगे, सही लगे, जैसा लगे, मुझे इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता। उस पर बहुत जल्दी का मतलब मैं ऐसा मान के चल रहा हूँ अगले दो वीक में एक लाख लोग जुड़ चुके हैं लगभग। अगले दो वीक में इस समय पचासी हज़ार लोग ToppersCode से जुड़ चुके हैं, अगले दो वीक में एक लाख लोग जुड़ चुके हैं। इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप उस पर जाइए, वेबसाइट भी है, एंड्रॉयड का एप्लीकेशन ही है, ये सिर्फ आप ही के लिए बनाया है। एक रुपये में एक टेस्ट पूरे भारत में कोई नहीं देगा। मैं इससे सस्ता चूंकि नहीं हो सकता, चूंकि बनता भी है उसका पैसा लगता है, इस वजह से।
टेस्ट के लिए कुछ छोटा मोटा चार्जेस है, फिर भी 40 टेस्ट फ्री के हैं उसमें। Thank you so much, मिलते हैं अगली वीडियो में इंडियन जियोग्राफी की। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो।